हेलो दोस्तों तो आज 29th of April 2008 आज था आपका SSCJ paper 2 का exam तो the SSCJ means का exam था आज इंवोगों का exam थे अच्छा रहा होगा तो exam देने के बाद अब कहने हैं सोच रहोगा क्या उनके माक्सिब में आएंगे क्या वो काफी होगा कर पार कर पाएंगे तो इन सब चीज़ों को जानने के लिए हमें previous year cut-off जाना बहुत जरूरी हो ताकि एक idea हमें बन जाए इसलियों में आपको last five years के cut-off को बताऊंगा कि SSJ emails का मदब SSJ paper 2 का cut-off कितना जाता है बट इस बार 2017 जो SSJ emails 2017 का exam हुआ 2018 में तो आपको बता ही होगा कि paper 1 था जो objective type paper का इसमें cut-off हाई गई और इसमें cut-off हाई गई और इसमें vacances भी कम है तो पूरे की पूरे चांसे से है इसमार पेपर 2 का cut-off भी हाई ही जाएगा तो अभी मुझ देख लेते last five years के cut-off इतना cut-off जाता है एक idea बनने के लिए जितना भी cut-off जाएगा मैं उसके साथ एक expected cut-off भी आपको बता दूगा तो वह expected cut-off मैंने निकाला है ऐसे है कि इसमार वेकेंश कम है और पेपर 1 का cut-off भी हाई जाया था तो पेपर 2 का cut-off भी मेरे जाना चाहिए और बिलिवम 10-20 मार्स तो हाई जाय रही जितना प्रिमेंश में जाता था cut-off मैंस का उसे 10-15 मार्स हाई तो हो गई अब देख लेते last five years के cut-off 2012-2016 तो पहले कर लें ते हम लोग सीविल इंजिनिंग की बात तो सीविल इंजिनिंग का जो cut-off रहता है और हम दो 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 12 की बात करें तो आउट अफ त्रीहज़ त्रीहज़ थीहंड़ मार्स का जो एक्जाम होता पेंस में उसका अगा हम दो cut-off देखे तो और जनरल यू आ मतलब अनरिजर्ब के लिए और जनरल काटिवरी के लिए 84 माक्स और बीसी के लिए 54 माक्स, सी के 62, 56, 56, 32, Category आप लोग देख लो, 2014 में 136, 180, 79, 77, 30, 2015 में 131, 62, 50, 50, 40, 40, 30, अब बात करके 2016 की cut-off की, तो आप देख रहूँगे के 2016 का cut-off, compared to other years, बहुत हाई है, पर यह यह हुआ है, की 2016 का जो cut-off है, वो out of 500 है, बहुत पेपर 1 प्लस पेपर 2, पेपर 1 जो 200 मांस का हुथा, और पेपर 2 जो 300 मांस का हुथा, उसे प्लस करके ही cut-off दिया जाता है की, तो उनों को मिला कर अगर आपका इतना cut-off हुआ, एक राम में, तभी आपको एंटेवी में मिलाय जाए जा 2.75 HT, 139.5 for OH, and 87.5 for HH, एक है, तो दो जार सक्राब में भी आपका out of 500 ही cut-off जोड़ा जाएगा, पेपर 1 प्लस पेपर 2 का cut-off जोड़ा जाएगा, तो आप देगे हुआ, बहुत पूरी की पूरी की चांसे है, इस से 15-20 मांस हाइर ही cut-off जाएगे, जैसे मैंने आपको बत हाएगे, और एक हैंस भी काम है, तो इस बार पूरी की पूरी की चांसे ही cut-off हाएगा, तो आप यहां से देख लो, मैं एक expected cut-off अब बता हूँ, जैरल, आपको OBC के लिए, माइनस कर लेना, 15-20 मांस, तो आपको पदा चलने है, OBC, SC, HD, जितना variation होता आप देख लो, आपक के लिए सिर्फ पता जिता हूँ, expected cut-off, तो इस बार चांसे है, कि cut-off 230-240 निमम तो जाएगी, खिक है, इतना cut-off तो जा नहीं, और सिविल, खिक है, सब मेकैनिकल की बाद करें तो आप देख लो, दो इस बार बारा के लिए, और जनरल इस वां 29, OBC के लिए 99, SC के लिए 79, OBC के लिए 67, OBC के लिए 67, HBC के लिए 63, ठीक है, इस बार बारा के लिए 300, तो इस बार टेरा 185, 160, 153, 120, 120, 76, तो इस बार चांसे है, 215, 180, 149, 126, 124, 64, and for 215, it is 107, 62, 50, 50, 40, 40, okay, अब 216 की बात करें, तो 216 में जैसे मैंने आपको पताया कि 216 से पेपर 1 प्लस पेपर 2 का कटाफ जोड़ा जाद है, तो 216 में जो मेकानिकल और एलेप्रिकल की कटाफ है, वो है, for general it is 285.75, for OBC 245.75, for SC 210.5, for ST 206.5, ठीक है, तो 217 मेकानिकल की कटाफ की अगर एकस्पेक्टर जो कटाफ आईगा, उसकी बात करें, तो जैसा कि मैंने बताया, इसमेर विकेंसिस काम है, और पेपर 1 कभी कटाफ हाई गया था, तो पेपर 2 का कटाफ भी हाई जाने का पूरे चांसे से, तो आप हिसाब लगा दो, अगर यहां कटाफ था 2016 के लिए 285.75 पॉर जेनरल, तो इससे 15 बिसमार्क सब बढ़ा ले, तो 300 के आसपास कटाफ जा सकता है, ठीक है, यह मेरा मानना है, ऐसा कोई जरूरी नहीं, अगर देखा जाए ट्रेंड को, तो बढ़े गई, ठीक है, तो BCS, CSD अपना देख ले, 15 बिसमा होगा कि लिए, और जो कैंडिडेट्स दो है, अच्छा SSCG की पैयारी करे रहा, उनके लिए हेल्फिल होगा, कि वो अपनी प्रिप्रेशन की सिर्वल की कड़े, ताकि वो इस कटम को पाल करता, ओके, I hope यह डेटा आपको हेल्फ पूर रहा होगा, टैसे वीडियोस आगे ह चैनल को सब्सक्राइब जरूर करने, और अगर आपको यह वीडियोस पसंद आए, और आपके लिए हेल्फिल का तो वीडियो को लाइक करने ना बुले, थांक्यू